नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जय माता दी। काल रात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। जी हाँ, आज है Saathva Navratra. आज से मेरा मतलब है कि आप तो मेरी वीडियो एडवांस में देखते हैं, तो आज हम सातवें नवरात्रे की बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको बताएंगे इस नवरात्रि में खुश कैसे रहा जा सकता है, तो इस वीडियो को टिल एंड तक जरूर देखें। और काल रात्रि देवी की पूजा होती है, ये तंत्रों की रात होती है, ये रात तपस्या की रात होती है, ये रात काली माँ की पूजा करने की रात होती है। लेकिन इस रात में मैं आपको खुश रहने के जादुई टोने टोटके उपाय बताने जा रही हूँ, जिससे आपका जीवन खुश हो जाएगा, रहेगा। आज शिवलिंग पर पंचामृत अर्पण करना है और पंचामृत के लिए आपको दूध चाहिए, दही चाहिए, शहद चाहिए, घी चाहिए और चीनी चाहिए। जब ये पांचों का मिश्रण मिल जाता है उसे पंचामृत कहते हैं। तो आज अपने बच्चों के हाथों से खासकर मंदिर में शिवलिंग पर पंचामृत अर्पण जरूर कराएं। आज माँ गौरा को आठ हल्दी की गांठ अर्पण करने से आपकी ज़िंदगी के अंदर खुशियाँ आएंगी। माँ कालरात्रि को आज काली चूड़ियाँ, काली बिंदी, काली चुन्नी अर्पण करने से बेहद प्रसन्न होती हैं। और आज ऐसा कुछ कीजिए कि माँ की मंदिर में आज आपकी तरफ से सरसों के तेल की पूरी रात एक जोत जले, जो सुबह आप ब्रह्म मुहूर्त में चार बजे जलाएं और अगले दिन अष्टमी जब तक आप ना कर लें तब तक ये जोत ज़रूर जले। आज पान के पत्ते पर राम लिखकर माँ को अर्पण करें। आज काली माँ को शीशा देखने का शौक बहुत ज़्यादा है, शीशा अर्पण करें, खासकर कुंभ राशि और मकर राशि। ऐसा करने से आपकी शनि की प्रकोप दृष्टि खत्म होगी। मंदिर में जाकर काले गुलाब जामुन या काले जामुन जो फल के रूप में होते हैं और गुलाब जामुन जो होते हैं वो मिठाई के रूप में होते हैं, आज काल रात्रि को अर्पण ज़रूर करें। आज माँ गौरा को शाम के समय आपको इमरती का भोग ज़रूर लगाना चाहिए, इससे माँ बेहद प्रसन्न और खुश होती है। काल रात्रि की रात सोने की रात नहीं होती, ये रात तपस्या की रात होती है, ये रात जागने की रात होती है, ये माँ से वरदान लेने की रात होती है। सही मानों में तो इस पूरी रात जाग कर आपको पूजा करनी चाहिए, दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए, क्योंकि कल अष्टमी है, छोटी छोटी कन्याएं आएंगी और आप उन्हें पूजेंगे, उनका मान सम्मान करेंगे और उसके बाद अपनी खेतरी को विसर्जित कर देंगे और अपने घर से माँ को रिद्धि सिद्धि अपने पास रखकर विदा कर देंगे। उत्तर दिशा में आज अपने घर की, जो कि आपकी नॉर्थ की दिशा है, उस पर स्वास्तिक पंडित को बनवाकर ज़रूर बुला लीजिए। मतलब पंडित जी को बुलाकर स्वास्तिक ज़रूर बनवा लीजिए, क्योंकि आपके घर में कोई जादू टोना तंत्र विद्याएं ना करे, इसलिए अपने घर के अंदर मुख्य दरवाजे पर आज एक सरसों के तेल का दिया ज़रूर जलाएं और अपने घर के मुख्य दरवाजे पर भी हनुमान जी की मूर्ति से उतरे हुए सिंदूर से स्वास्तिक ज़रूर बनवाएं, अपने व्यापार क्षेत्र में, दुकान पर, फैक्ट्री पर भी।